हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज भी हम लोग बहुत ही ज़्यादा शानदार प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं और आज का क्लास अटेंड करके भी आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। आज की क्लास में आपको कुछ पुराने प्रश्नों का रिवीजन करने को मिलेगा, साथ ही बहुत सारी नई चीज़ें जानने को भी मिलेंगी। तो चलिए बच्चा लोग शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। और आज का आपका पहला प्रश्न है, न्याय की जंजीर किस शासक से संबंधित है जो सोने का था और शाह बुर्ज से लेकर आगरा के किले तक लगा हुआ था, जिसमें घंटियां बंधी थीं? आपको बताना है ये किस शासक से संबंधित है। पहला ऑप्शन है अकबर, दूसरा है जहांगीर, तीसरा है औरंगजेब और चौथा है शाह शुजा। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से शासक के शासनकाल से न्याय की जंजीर जुड़ी है जो कि पूरी तरह से शुद्ध सोने का बना हुआ था और जिसमें घंटियां लगी थीं और उन घंटियों को बजा करके कोई भी फरियादी अपनी बात को रख सकता था, यानी कि फरियाद कर सकता था। याद रखेंगे बच्चा लोग कौन है, आप लोग पढ़ चुके हैं। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है आपका, जहांगीर है। जहांगीर बिल्कुल याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, जहांगीर द्वारा शुरू किया गया तुजुक ए जहांगीरी नामक आत्मकथा निम्न में से किस विद्वान ने पूरा किया था? आपको बताना है कि तुजुक ए जहांगीरी नामक जो आत्मकथा है ये किसने पूरा किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, उत्तर दीजिएगा। पहला ऑप्शन है खुसरो, दूसरा है अबुल फजल, तीसरा है मोतमिद खां और चौथा है बीरबल। फटाफट बताएंगे कि आ, जो जहांगीर की आत्मकथा है तुजुक ए जहांगीरी, इसको किसने पूरा किया है, उस विद्वान का नाम क्या है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, याद रखिएगा। आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है बिल्कुल सही है, मोतमिद खां। चलिए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने विरोधी पुत्र खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर ने सिख के किस धर्म गुरु को फांसी दी थी? यानी कि जहांगीर के जो विरोधी पुत्र हैं, जो विद्रोह कर रहे हैं, जिनका नाम खुसरो है, इनकी सहायता किस गुरु ने किया है जिनको इन्होंने फांसी दी है? आप सभी को ये रटा है, निश्चित तौर पे आप लोग इसको तो नींद में भी सही बताएंगे कि जो ऑप्शन नंबर थ्री है बिल्कुल सही है, गुरु अर्जुन देव को ही इन्होंने फांसी दिया है, जो सिख धर्म के पाँचवें नंबर के गुरु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, ये भी हम लोग पहले डिस्कशन कर चुके हैं, निश्चित तौर पे आप लोगों को याद होना चाहिए, ये आपका रिपीटेड प्रश्न है। जहांगीर का नूर जहां से विवाह निम्न में से किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष जहांगीर ने नूर जहां से विवाह किया था? आपको ये बताना है। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है और आसान भी, क्योंकि ये क्या है, रिपीटेड प्रश्न है। निश्चित तौर पे आप लोगों को कोई कंफ्यूजन होगा ही नहीं। हम लोग इसको पढ़ चुके हैं कि ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में जहांगीर ने नूर जहां से विवाह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन भी रिपीटेड है, आपको बताना है, फटाफट कमेंट कीजिएगा, आपको सभी लोगों का उत्तर सही आना चाहिए। गुलाब से इत्र निकालने की विधि किसने ढूंढा था? बताएंगे बच्चा लोग। गुलाब से इत्र यानी कि जो सुगंधित परफ्यूम होता है, ये निकालने की विधि किसने ढूंढा है? बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही आसान। आप सभी को पता है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, असमत बेगम जो कि नूरजहाँ की माँ है, इन्होंने ही ढूंढा है और अपनी पुत्री को भी इन्होंने सिखाया था ये विधि। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, सलीम का मुख्य शिक्षक कौन था? यानी कि जहांगीर के मुख्य शिक्षक कौन थे आपको ये बताना है। पहला है अब्दुल लतीफ़, दूसरा है अब्दुल रहीम खान खाना, तीसरा है अबुल फजल और चौथा है शेख सलीम चिश्ती। बताएंगे बच्चा लोग, बहुत ही बढ़िया है और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए कि सलीम का मुख्य शिक्षक कौन था या जहांगीर के जो मुख्य शिक्षक थे वो कौन थे। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर आपका टू बिल्कुल सही है, अब्दुल रहीम खान खाना ही है जहांगीर के मुख्य शिक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, ये भी बहुत ही बढ़िया है। मारवाड़ के शासक मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई, जिसका इतिहास में एक और नाम है जोधाबाई, उनका विवाह किसके साथ हुआ था? कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, इतिहास में जोधाबाई नाम की दो महिलाएं हैं और आपको बताना है कि ये जो मारवाड़ के शासक की पुत्री हैं उदय सिंह की, जिनका नाम है जोधाबाई और जगत गोसाई, ये इनका विवाह किस मुगल शासक से हुआ है? पहला ऑप्शन है अकबर, दूसरा है जहांगीर, तीसरा है शहरयार और चौथा है परवेज। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निश्चित तौर पे आप सभी को ये पता होना चाहिए कि ऑप्शन नंबर आपका टू बिल्कुल सही है। एक तो आपकी हैं अकबर के साथ जिनका विवाह हुआ था वो जोधाबाई, वो आपने देखा था भारमल की पुत्री थी जो कि कछवाहा नरेश थे भारमल। लेकिन ये जो दूसरा है ये जहांगीर के साथ इनकी मतलब शादी हो रही है, इनकी पत्नी है और ये मारवाड़ के शासक मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री हैं, जिनका बचपन का नाम जगत गोसाई है और फेमस नाम जोधाबाई है। याद रखिएगा इतिहास में दो जोधाबाई हैं, अकबर की जोधाबाई ज़्यादा फेमस हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए बच्चा लोग, जहांगीर एवं महाराणा अमर सिंह के बीच गोगुंदा की संधि निम्न में से कब हुई है? बताएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जहांगीर और महाराणा अमर सिंह के बीच गोगुंदा संधि कब हुई है? 1610, 1612, 1615 या 1616? फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, गोगुंदा की संधि कब हुई है? इंपॉर्टेंट है, निश्चित तौर पे ऑप्शन नंबर आपका थ्री बिल्कुल सही है। 1615 ईस्वी की ये घटना है, याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न बताएंगे बच्चा लोग, जहांगीर की मृत्यु निम्न में से कब हुई है? 1622, 1625, 1626, 1627। और ये भी रिपीटेड प्रश्न है, आप लोगों को करवा चुकी हूँ तो गलत बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आप सभी का उत्तर बिल्कुल सही आना चाहिए बच्चा लोग। ये छोटे-छोटे प्रश्न भी एग्जाम में कभी-कभी गलत हो जाते हैं, याद रखिएगा। जो हार्ड प्रश्न हो, जिनका लेवल बहुत हाई हो, वो गलत हो तो चलता है, लेकिन जो छोटे-मोटे क्वेश्चन है वो गलत होते हैं तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाते हैं। इसीलिए छोटे क्वेश्चंस को हल्के में नहीं लेना है और इनको तो बिल्कुल ही गलत नहीं करना है। 1627 ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु हो गई थी। ये चीज़ याद रखेंगे बच्चा लोग, इम्पॉर्टेंट है, आप सभी को ये पता होना चाहिए और हम ये सब पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है? पहला है शाहदरा, दूसरा है सिकंदरा, तीसरा है दिल्ली और चौथा है औरंगाबाद। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग जहांगीर का मकबरा कहाँ है और आप सभी को ये पता होना चाहिए। बहुत ही बढ़िया है, निश्चित तौर पे छोटे-छोटे चीज़ें आपको बिल्कुल रेडी होनी चाहिए। शाहदरा में है और शाहदरा कहाँ पे है? लाहौर में। याद रखेंगे जहांगीर, नूरजहां, अनारकली तीनों लोगों का मकबरा लाहौर में है। बाबर का मकबरा काबुल में है। बाकी आप देखेंगे जो सुल्तान है उनका मकबरा कहाँ है? इंडिया में है। जैसे आप देखेंगे जो हुमायूं है उनका मकबरा दिल्ली में है, अकबर का सिकंदराबाद यानी कि आपका आगरा में है। और अगर बात करेंगे जहांगीर का तो इनका आपको लाहौर में पता है, शाहजहां आगरा में ही है। और आपके जो औरंगजेब हैं ये कहाँ हैं? औरंगाबाद महाराष्ट्र में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, मुगल चित्रकला का स्वर्णिम काल निम्न में से किसके समय को माना जाता है जिनके टाइम में सबसे ज़्यादा छवि चित्र देखने को मिलता है? बताएंगे वो कौन से शासक हैं जिनके टाइम पीरियड को जो है चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है और उनके टाइम में सबसे ज़्यादा छवि चित्र यानी कि मानवों के चित्र बनाए गए हैं। पहला है अकबर, दूसरा है जहांगीर, तीसरा है शाहजहां और चौथा है हुमायूं। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग कि कौन है जिनके टाइम पीरियड में जो है स्वर्ण युग कहा जाता है चित्रकला का। और आप सभी को पता है कि चित्रकला ही क्या, आप सभी को पता है कि और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, अकबर के टाइम पीरियड को मुगल काल का क्या कहा जाता है? स्वर्ण काल कहा जाता है। ये भी याद रखिएगा, स्वर्ण काल कहा जाता है अकबर के काल को मुगल काल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, प्रसिद्ध चित्रकार मंसूर एवं अबुल हसन निम्न में से किसके दरबारी चित्रकार हैं? ये सारी चीज़ें भी बिल्कुल याद होना चाहिए। मंसूर और अबुल हसन किसके दरबार में रहते हैं बच्चा लोग, आप सभी को पता है। निश्चित तौर पे ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है, जहांगीर के दरबारी चित्रकार हैं। ये काफ़ी फेमस चित्रकार हैं जहांगीर के दरबार के। नेक्स्ट क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है, फटाफट कमेंट करेंगे। निम्न में से कौन सा चित्रकार पक्षी चित्रण का विशेषज्ञ माना जाता है? इनमें से कौन सा चित्रकार है जो पक्षियों का चित्रण करने के लिए जाना जाता है? पहला है अबुल हसन, दूसरा है मंसूर, तीसरा है विंदास, चौथा है मोहम्मद नासिर। बताएंगे बच्चा लोग, बहुत ही बढ़िया है। पंछियों का चित्र बनाने में कौन माहिर है? और ये आप सभी को पता है कि कौन हो जाएंगे। निश्चित तौर पे मंसूर भी पक्षियों के चित्रकार के लिए जो है फेमस हैं। अब आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और विभिन्न एग्जाम में पूछा हुआ है। प्रश्न है आपका, पित्रादुरा शैली में निर्मित एवं संगमरमर का बना एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? याद रखेंगे, पित्रादुरा शैली में निर्मित है और संगमरमर का बना है। एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ है? आगरा, दिल्ली, औरंगाबाद और काबुल। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है निश्चित तौर पे। और जहांगीर के टाइम पीरियड का सबसे भव्य, विशाल और शानदार इमारत है ये, निश्चित तौर पे सभी को पता है। आगरा में है, इसको नूर जहाँ ने बनवाया था। एतमादुद्दौला नूर जहाँ के क्या हैं? पिता हैं, उनके पिता हैं। इनका नाम था मिर्जा गयास बेग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में निम्न में से किस मुस्लिम शासक का लेख मिलता है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न और ये नेट के एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है। बताएंगे बच्चा लोग, समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में कौन से मुस्लिम शासक का लेख आपको मिलता है? और ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने ये बहुत अच्छे से पढ़ाया है एंशिएंट हिस्ट्री में भी। निश्चित तौर पे आप सभी को पता है कि जहांगीर का लेख है। इसके अलावा समुद्रगुप्त का लेख भी उस पर है, समुद्रगुप्त। इसके अलावा बीरबल का लेख भी है उस पर, बीरबल का लेख भी है, याद रखिएगा। अकबर इसको कौशाम्बी से इलाहाबाद के किले में लाए थे, इसलिए ये इनका लेख नहीं है, लेकिन ये लेकर के आए हैं कौशाम्बी से इलाहाबाद के किले में। चलिए बच्चा लोग अगला क्वेश्चन, अकबर ने किस किसे टकसाल का अध्यक्ष बनाया था? अकबर ने किसे टकसाल का अध्यक्ष बनाया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला है अबुल समद, दूसरा है दसवंत, तीसरा है दोनों और चौथा है कोई नहीं। बताइए बच्चा लोग फटाफट बताएंगे कि अकबर ने किसे टकसाल का अध्यक्ष बनाया था। निश्चित तौर पे आप सभी को ये पता होना चाहिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है, अबुल समद और दसवंत को अकबर ने टकसाल का अध्यक्ष बनाया था। चलिए बच्चा लोग अगला क्वेश्चन, जहांगीर के शासनकाल में आने वाले यूरोपीय यात्रियों में कौन सा है जो कि सही है? बताएंगे जहांगीर के टाइम पीरियड में आने वाले यूरोपीय यात्रियों में से कौन सा है जो कि सही है? पहला है कैप्टन हॉकिंस, दूसरा है सर थॉमस रो, तीसरा है विलियम पिच और चौथा है एडवर्ड टेरी और पांचवा है ये सभी। बताएंगे बच्चा लोग, आप सभी को ये उत्तर पता होना चाहिए। निश्चित तौर पे कोई कंफ्यूजन नहीं होगा मेरे बच्चों को, क्योंकि आप लोग पढ़ चुके हैं कि हॉकिंस आए हैं, थॉमस रो आए हैं। अब अगर दो से एक से अधिक सही है, इसका मतलब क्या हो गया, सभी सही हो जाएंगे। याद रखिएगा, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है। मैंने हमेशा कहा है यात्रियों से क्वेश्चन आते हैं, लेखकों से भी क्वेश्चन आते हैं, राजस्व व्यवस्था से क्वेश्चन आता है, इन सभी चीज़ों से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। स्थापत्य से भी क्वेश्चन आते हैं।
देखिए अगला क्वेश्चन, मारवाड़ के मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई के गर्भ से उत्पन्न निम्न में से कौन सा शासक है? फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कौन से शासक हैं जो कि जगत गोसाई के पुत्र हैं। और आपका पहला ऑप्शन है शाहजहां, दूसरा है जहांगीर, तीसरा है दारा शिकोह और चौथा है Akbar. Very very important and very easy प्रश्न और ये बिल्कुल कॉमन सेंस का है। आज ही आप लोगों ने पढ़ा है कि इनकी जो विवाह है वो जहांगीर के साथ हुआ है। अगर जहांगीर के साथ विवाह हुआ है तो दारा शिकोह तो इनके पुत्र होंगे नहीं, निश्चित तौर पे। अकबर, अगर अकबर फर्स्ट है तब भी नहीं होंगे, अकबर सेकंड है तब भी नहीं होंगे, क्योंकि अकबर फर्स्ट तो हुमायूं के पुत्र हैं और अकबर सेकंड जो है वो जो है औरंगजेब के पुत्र हैं। तो कौन हो गए बच्चा लोग? और जहांगीर की तो ये पत्नी ही है, शाहजहां हो जाएंगे। याद रखिएगा शाहजहां भी एक राजपूत जो है माँ के बेटे हैं और जहांगीर भी एक राजपूत माँ के ही बेटे हैं, यानी कि ये भी जो है जोधाबाई से उत्पन्न है और ये भी सेकंड जोधाबाई से उत्पन्न हैं। ये चीज़ें भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ये नेट के एग्ज़ाम में भी आया हुआ था। करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ति किस शासक ने किया था? करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ति कौन से शासक ने किया है, आपको ये बताना है। पहला है अकबर, दूसरा है जहांगीर, तीसरा है शाहजहां और चौथा है औरंगजेब। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप सभी को ये सारी चीज़ें बिल्कुल याद होनी चाहिए, आप सभी को ये पता होना चाहिए। ये अकबर ने नियुक्त किया था। ये करोड़ी का मतलब है कि जो एक करोड़ दाम, एक करोड़ असरफियाँ नहीं, दाम, दाम यानी कि तांबे का जो सिक्का है, इस मतलब जो है एक करोड़ जिनका भू राजस्व एकत्रित करने का जिनका एरिया हो या जिनके अंडर में इतना भू राजस्व एकत्र करने की जिम्मेदारी हो, ऐसे अधिकारियों को कहा गया है एक करोड़ी या करोड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहां का विवाह 1612 ईस्वी में आसफ खां की पुत्री अर्जमंद बानो बेगम से हुआ था, जो इतिहास में किस नाम से प्रसिद्ध है? बताएंगे बच्चा लोग, अर्जमंद बानो बेगम का जो इस इतिहास प्रसिद्ध नेम है वो क्या है? पहला है नूरजहां, दूसरा है मुमताज़ महल, तीसरा है जहां आरा और चौथा है मल्लिका ये जमानी। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, निश्चित तौर पे आप सभी को ये बिल्कुल याद है, रटा हुआ है, आप सभी को पता है मुमताज़ महल का ही नाम है अर्जमंद बानो बेगम और ये इतिहास में मुमताज़ महल के नाम से प्रसिद्ध हैं।
चलिए बच्चा लोग अगला क्वेश्चन देखिए, शाहजहां के पुत्रों में सही है, इनमें से कौन है जो शाहजहां के पुत्र हैं? पहला है दारा यानी कि दारा शिकोह, दूसरा है औरंगजेब, तीसरा है शाह शुजा, चौथा है मुराद बख्श और पांचवा है कि ये सभी। बताएंगे बच्चा लोग शाहजहां के पुत्रों में कौन सा है जो कि सही है। आप सभी को पता है कि शाहजहां के बहुत सारे बच्चे थे, टोटल चौदह संतानें थी मुमताज़ महल से जो है शाहजहां की, जिनमें से कुछ जो है बच्चों की मृत्यु हो गई थी और कुछ जो है वो जीवित थी, जिसमें आ, आप देख रहे हैं पुत्रियां और पुत्र मिला करके बहुत सारे बच्चे हैं। और इसमें से जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है दारा शिकोह, औरंगजेब, शाह शुजा और मुराद बख्श। निश्चित तौर पे ये सारे लोग हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला प्रश्न, शाहजहां की पुत्री कौन एक नहीं है? इनमें से कौन सी एक है जो शाहजहां की पुत्री नहीं है? आपको ये बताना है। पहला है जहां आरा, दूसरा है रोशन आरा, तीसरा है गौहर आरा और चौथा है नूर महल। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग कौन है जो कि शाहजहां की पुत्री नहीं है। निश्चित तौर पे आप सभी को पता है कि नूर महल जो है ये शाहजहां की पुत्री नहीं है। जहां आरा, रोशन आरा और गौहर आरा उनकी पुत्री हैं। हम लोग पहले भी इस पर डिस्कशन कर चुके हैं। देखिए बच्चा लोग अगला क्वेश्चन, मुमताज़ महल की मृत्यु कब हुई थी? मुमताज़ महल की मृत्यु कब हुई है? सोलह सौ अट्ठाईस, सोलह सौ तीस, सोलह सौ इकतीस और सोलह सौ पैंतीस। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है, इसीलिए आप लोगों को सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करवा रहे हैं, छोटे बड़े कुछ भी ना छूटे, मैक्सिमम आप लोगों का तैयार हो, पूरा प्रयास कर रहे हैं बच्चा लोग। बताएंगे कि आपका कौन सा है जो कि सही हो जाएगा। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। सोलह सौ इकतीस में प्रसव पीड़ा यानी कि चौदहवें बच्चे को जन्म देते हुए मुमताज़ महल की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहजहां के समकालीन सिख गुरु कौन है? शाहजहां के समकालीन कौन से सिख गुरु हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहला है गुरु अर्जुन देव, दूसरा है गुरु हर राय, तीसरा है गुरु हरगोबिंद और चौथा है गुरु गोबिंद सिंह। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग शाहजहां के समकालीन कौन से सिख गुरु हैं। और आप सभी को ये बिल्कुल रटा होना चाहिए, ये सारी चीज़ें एग्जाम में बार बार पूछी गई हैं। और ऑप्शन नंबर आपका जो थ्री है बिल्कुल सही है, गुरु हरगोबिंद जो है ये शाहजहां के समकालीन हैं, उनके टाइम पीरियड के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहां को कोहिनूर हीरा गोलकुंडा के किस शासक ने प्रदान किया था? आपको पता है, ये ये रिपीटेड प्रश्न है, आप सभी को याद होना चाहिए कि गोलकुंडा के किस, यहाँ पे जो है शासक के जगह पे वजीर होना चाहिए बच्चा लोग, वजीर शासक के बाद दूसरा सबसे बड़ा अधिकारी। तो आप सभी को पता है मीर जुमला, मीर जुमला नामक वजीर ने ये शाहजहां को गिफ्ट किया था कोहिनूर हीरा, जो कि गोलकुंडा का था।
नेक्स्ट देखिए बच्चा लोग, उत्तराधिकार के युद्ध में शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने निम्न में से किसका साथ दिया था? ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, इसलिए इसको भी आप लोगों को याद रखना है। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, जहां आरा ने किसका साथ दिया था? पहला है शाह शुजा, दूसरा है दारा शिकोह, तीसरा है औरंगजेब और चौथा है मुराद। पहले ही मैं ये सारी चीज़ें बता चुकी हूँ, रिपीटेड प्रश्न है तो गलतियाँ बिल्कुल नहीं करेंगे। आप सभी का सही उत्तर आना चाहिए, ये आपका पहले ही हो चुका है। मैंने आप लोग को बताया था कि ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, दारा शिकोह का ही साथ दिया था जहां आरा बेगम ने। ये चीज़ें मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, औरंगजेब का साथ उसकी किस बहन ने दिया था? पहला है रोशन आरा, दूसरा है गौहर आरा, तीसरा है जहां आरा और चौथा है इनमें से कोई नहीं। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, ये सारी चीज़ एग्जाम में आई हुई हैं। निश्चित तौर पे जहां आरा तो होंगी नहीं, क्योंकि ये किसका साथ दे रही हैं? दारा का साथ दे रही हैं। कौन हो जाएंगी? रोशन। याद रखिएगा, कैसे याद रखेंगे? कौन सा है शासक जो उत्तराधिकार के युद्ध में अपना नाम रोशन किया, यानी कि शासक बना, जिसके सर पे ताज आया या जो सिंहासन प्राप्त किया, वो है औरंगजेब। तो औरंगजेब का साथ किसने दिया? रोशन आरा ने। रोशन आरा ने जिसका साथ दिया उसी को क्या हुआ? ताज मिला। गौहर आरा ने शाह शुजा का साथ दिया था, शाह शुजा का साथ दिया था। और मुराद की तो जो है औरंगजेब ने हत्या कर दी थी धोखे से। तो ये तीनों में तीनों भाइयों की अलग अलग बहनें सपोर्ट कर रही हैं, जिसमें आप देख रहे हैं रोशन आरा जिनने जिनको सपोर्ट किया है औरंगजेब, वो उनका क्या हुआ? वो रोशन किए अपना नाम इतिहास में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहां के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार का युद्ध निम्न में से कब शुरू हुआ है? कब सारा जो है शाहजहां के पुत्र आपस में लड़ने लगे थे सिंहासन के लिए? आपको ये बताना है, निश्चित तौर पे आप सभी को पता होना चाहिए। पहला है सोलह सौ सत्तावन, दूसरा है सोलह सौ अट्ठावन, तीसरा है सोलह सौ उनसठ और चौथा है सोलह सौ साठ। तो ये आप सभी को पता होना चाहिए बच्चा लोग, फटाफट बताएंगे। ये सत्तावन का डेट कुछ ज़्यादा ही फेमस है, सोलह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन, ये अपने आप में आ, कुछ आप इतिहास प्रसिद्ध है, आप सभी को पता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है, सोलह सौ सत्तावन में ही युद्ध शुरू हो गया था। क्योंकि इनके पुत्रों को जो शाहजहाँ हैं, इनके पुत्रों को यानी कि उस समय औरंगजेब दक्षिण में थे, मुराद मालवा में थे, शाह शुजा जो थे ये आप देखेंगे बंगाल के क्षेत्र में थे, और जो दारा शिकोह हैं ये अपने पिता के ही साथ थे, और या कहिए कि इनका जो काम था उस समय पश्चिमोत्तर क्षेत्र में था। तो जब ये खबर फैली कि शाहजहाँ की मृत्यु हो गई, हालांकि वो बीमार थे, उनकी मृत्यु नहीं हुई थी, लेकिन ऐसा खबर फैल गया कि उनकी मृत्यु हो गई, तो उनके पुत्रों ने सोलह सौ सत्तावन से ही युद्ध करना आपस में शुरू कर दिया था और उनको कैद करके आगरा के किले में बंद कर दिया, जहाँ पे वह आगे काफ़ी समय तक जो है लगभग आगे आठ दस सालों तक जीवित रहे कैद खाने में ही। तो ये सोलह सौ सत्तावन आप सभी को पता है, सत्रह सौ सत्तावन से इतिहास बदल गया, अंग्रेज़ों का शासन हुआ और अठारह सौ सत्तावन में तो आपने देखा है कि अंग्रेज़ों ने अपनी नीतियाँ बदल दी, महारानी का शासन शुरू हो गया। तो इस सत्तावन का डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग याद रखिएगा, हर सौ साल पे भारत में एक नया परिवर्तन देखने को मिला है। सोलह सौ सत्तावन में मुगलों का समाप्ति और सत्रह सौ सत्तावन में नवाबों की समाप्ति, अठारह सौ सत्तावन में भारत पे ब्रिटिश महारानी का सीधा शासन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, उत्तराधिकार के युद्ध की श्रृंखला में धर्मत का युद्ध निम्न में से कब हुआ है? ये सारी चीज़ें भी हो चुकी हैं बच्चा लोग बताएंगे। धर्मत का युद्ध विथ डेट बताना है आपको। सत्रह जनवरी सोलह सौ अट्ठावन, बीस फरवरी सोलह सौ अट्ठावन, पच्चीस अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन और उनतीस मई सोलह सौ उनसठ। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग धर्मत का युद्ध कब हुआ है। और ये सारी चीज़ें आप लोगों को बिल्कुल याद होनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, निश्चित तौर पे आप सभी को याद होना चाहिए। 25 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन की घटना है, 25 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को हुआ है धर्मत का युद्ध और हम लोग ये सारे युद्धों के बारे में अच्छे से पढ़े हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, उत्तराधिकार युद्ध श्रृंखला के तहत निम्न में से कौन सा सही सुमेलित है? पहला है धर्मत का युद्ध 25 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन, दूसरा है सामूगढ़ का युद्ध 29 मई सोलह सौ अट्ठावन, तीसरा है देवराई का युद्ध और सोलह सौ अच्छा बारह से चौदह अप्रैल सोलह सौ उनसठ और लास्ट में है कि सभी सही मिले हुए हैं। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि आपका सही है और ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने आप लोगों को विथ डेट ईयर सब कुछ बताया था, क्रम भी बताया था, तो निश्चित तौर पे आप सभी को पता है कि सभी सुमेलित हैं और ये क्रम के साथ लगे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, दारा शिकोह को निम्न में से कौन से स्थान पर दफनाया गया था? कौन से स्थान पर दारा शिकोह को दफनाया गया था? पहला ऑप्शन है ताजमहल, दूसरा है लाल किला, तीसरा है आगरा का किला और चौथा है हुमायूं का मकबरा। फटाफट कमेंट करेंगे दारा शिकोह का कब्र कहाँ है, इस पर भी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। अभी पिछले वर्षों या कि हाल ही के दिनों में सरकार ने एक समिति बनाई है जो दारा शिकोह के कब्र का तलाश करेगी और फिर उनके लिए कुछ सम्मानपूर्वक वर्क किए जाएंगे। तो याद रखिएगा हुमायूं के मकबरे में है दारा शिकोह को दफनाया गया था। हुमायूं के मकबरे में बहुत सारे लोगों को दफनाया गया था, मुगल वंश के सबसे ज़्यादा लोगों को इसी मकबरे में दफनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहाँ की मृत्यु सोलह सौ छाछठ ईस्वी में हुई। देखिए सोलह सौ सत्तावन में कैद कर लिए गए हैं और छाछठ तक जीवित रहे हैं, लगभग आठ से नौ वर्षों तक ये जीवित रहे। और सोचिए कितना दुखद जीवन रहा होगा, इतना बड़ा बादशाह और उसके लास्ट टाइम में उनको खाने पीने की कोई व्यवस्था नहीं थी, उनसे किसी को मिलने की इजाज़त नहीं थी, मात्र जहाँ आरा ही उनके पास जा सकती थी और उन्होंने ही उनको सेवा प्रदान किया और बड़े मामूली नौकरों के हाथों उनको जो है आगरा के ताजमहल में दफन कर दिया गया। उनको अपने पुत्रों का एक कहिए सानिध्य भी नसीब नहीं हुआ, कुछ भी नहीं मिला। तो ऐसे ऐसे बड़े शहंशाहों का भी अंत बहुत दुखद रहा। अगर वो लोग जो है अच्छे से वर्क करते या समय रहते चीज़ों को संभाल लेते तो ये समस्याएँ नहीं होती। वक्त बदलती देर नहीं लगती है, इंसान का कुछ भी हो सकता है। तो ताजमहल में दफना दिया गया है, मुमताज़ महल के बगल में ही इनको भी क्या कर दिया गया था, साधारण नौकरों के द्वारा दफन कर दिया गया था। तो ऐसी भी चीज़ें देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, ताजमहल के मुख्य वास्तुकार का क्या नाम है? वास्तुकार का नाम बताना है, यानी कि ताजमहल का जो डिज़ाइन है वो किसने बनाया था। पहला एतमादुद्दौला, दूसरा है उस्ताद अहमद लाहौरी, तीसरा है बादल खां और चौथा है उस्ताद अमीर हासिम। बताएंगे बच्चा लोग ताजमहल को किसने डिज़ाइन किया था। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। Very very important. Option number आपका टू बिल्कुल सही, उस्ताद अहमद लाहौरी ने ही वास्तुकार हैं ये, इन्होंने ही डिज़ाइन किया है। आप सभी को पता है, ऐसी कहानियाँ सुनने को मिलती हैं कि इस डिज़ाइनर या उन मिस्त्रियों का हाथ तक कटवा लिया था शाहजहाँ ने, जिन्होंने उसको तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, मयूर सिंहासन के वास्तुकार का निम्न में से क्या नाम है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। मयूर सिंहासन का डिज़ाइन किसने बनाया था? बेहद जो है भव्य और कीमती सिंहासन था, तभी तो नादिर शाह उठा के ले गया पूरा का पूरा सिंहासन ही। निश्चित तौर पे कीमती रहा होगा बेशुमार। तो आप सभी को पता है कि कौन है जो कि इसके डिज़ाइनर हैं, वास्तुकार हैं। फटाफट कमेंट करेंगे, उस्ताद बादल, उस्ताद अहमद लाहौरी, मोहम्मद कफ़ीर या इनमें से कोई नहीं। बताएंगे बच्चा लोग कौन है, आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। उस्ताद बादल, यानी कि जो सिंहासन पे बैठता रहा होगा वो बादलों में उड़ने लगता रहा होगा, <laughs> ऐसा फील होता रहा होगा सिंहासन पे बैठने के बाद, क्योंकि इतना भव्य था वो। और सबसे कीमती हीरा लगा था उसमें, कोहिनूर हीरा, जिसके बारे में बाबर ने अपनी आत्मकथा में कहा था कि उस समय उसकी कीमत इतनी थी कि उसको अगर बेच दिया जाता तो पूरी दुनिया के लोगों को डेढ़ दिन का भोजन दिलाया जा सकता था। आप सोच सकते हैं कितना कीमती रहा होगा वो हीरा जो कि इस सिंहासन में जड़ा हुआ था। तो निश्चित तौर पे इतनी कीमती और जो है एक हीरा और साथ ही बेशकीमती हीरे जवाहरात और मणियाँ और भी इसमें जड़ी हुई थी। निश्चित तौर पे वो सिंहासन कोई क्यों ना उठा ले जाए जिससे दुनिया का पेट भर जाए। निश्चित तौर पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उस्ताद बादल ने बनाया था उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, निम्न में से किस शासक के शासनकाल को स्थापत्य का स्वर्ण युग कहा जाता है? निश्चित तौर पे आप सभी को पता है, चित्रकला का स्वर्ण युग जहांगीर का है, मुगल काल का स्वर्ण युग अकबर का है और वास्तुकला का या स्थापत्य कला का स्वर्ण युग शाहजहां। ये क्या है? वास्तुकला कहिए या स्थापत्य कला कहिए, इनका है। और इनका टाइम पीरियड मुगल काल का स्वर्ण युग है, इनका टाइम पीरियड चित्रकला का स्वर्ण युग है। ये सारी चीज़ें याद रखिएगा बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
साहब साहब बुलंद इकबाल का के नाम से निम्नलिखित में से किसे जाना जाता है? शाह बुलंद इकबाल के नाम से किसे जाना जाता है बच्चा लोग? बहुत ही शानदार प्रश्न। पहला औरंगज़ेब, दूसरा मुराद, तीसरा शाह शुजा, चौथा है दारा शिकोह। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। इतिहास में शाह बुलंद इकबाल के नाम से कौन प्रसिद्ध है? निश्चित तौर पे आपका चौथा ऑप्शन सही है, दारा शिकोह। इन्हीं को ही शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की उपाधि दी थी अपने ज्येष्ठ पुत्र को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहां ने अपने शासनकाल के किस वर्ष में हिंदू मंदिरों को ध्वस्त करने का फरमान जारी किया था? बताएँगे बच्चा लोग कौन सा ईयर था जब शाहजहां ने ये फरमान जारी किया कि हिंदू मंदिरों को तोड़ दिया जाए? पहला ऑप्शन है पंद्रह सोलह सौ तीस, सोलह सौ इकतीस, सोलह सौ बत्तीस और सोलह सौ तैंतीस। ये चार ईयर आपके सामने हैं, इनमें से कौन सा ईयर था जब शाहजहां ने ऐसा फरमान जारी किया कि हिंदू मंदिरों को तोड़ दिया जाए, नष्ट कर दिया जाए? याद रखिएगा ये टाइम पीरियड है सोलह सौ तैंतीस। सोलह सौ इकतीस में मुमताज़ महल नहीं रही और सोलह सौ तैंतीस में इन्होंने ऐसा जो है फरमान जारी किया है। मैंने आपसे पहले ही कहा था कि शाहजहां पहले उदार प्रकृति के थे, लेकिन मुमताज़ महल से शादी होने के बाद बहुत ही कट्टर मुस्लिम हो गए थे। वो बहुत कट्टरता से इस्लाम का पालन करते थे और मुमताज़ महल की मृत्यु के बाद जब वो दारा शिकोह और जहाँआरा के संपर्क में आए तो अपने बच्चों के साथ धीरे धीरे फिर से उदार हो गए थे। लेकिन अभी देखिए इनके अंदर बहुत ज़्यादा कट्टरता है और सोलह सौ तैंतीस में इन्होंने मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, लाल खां जिनका उपाधि था गुण समंदर नामक प्रसिद्ध संगीतज्ञ निम्न में से किस शासक के दरबारी संगीतज्ञ हैं? याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आया है कि गुण समंदर किसका उपाधि था, तो ये भी याद रखिएगा गुण समंदर लाल खां की उपाधि है, किसके दरबार से जुड़े हुए हैं ये बताना है। अकबर, हुमायूं, जहांगीर और शाहजहां। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, लाल खां या गुड़ समंदर। गुड़ कैसा होता है? लाल होता है। तो जब भी आए लाल खां का क्या उपाधि है? गुड़ समंदर। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो आपका फोर है बिल्कुल सही है, शाहजहां के ही टाइम पीरियड के प्रसिद्ध संगीतज्ञ हैं गुड़ समंदर या लाल खां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शाहजहां के दरबारी इतिहासकारों एवं विद्वानों में से सही है। शाहजहां के दरबारी इतिहासकारों और विद्वानों के बारे में कौन सा सही है? पहला है जगन्नाथ, दूसरा है चिंतामणि, चौथा है, तीसरा है सुंदरदास और चौथा है ये सभी। बताएँगे बच्चा लोग, फटाफट कमेंट करेंगे। और ये उपरोक्त सभी का ऑप्शन देखिए आप लोगों के लिए काफ़ी आसान कर देते हैं हम, यानी कि ये सभी हैं आपके, जगन्नाथ भी हैं, चिंतामणि भी हैं और सुंदरदास भी हैं। याद रखेंगे सभी बातें बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, दारा शिकोह द्वारा निम्न में से किन किन ग्रंथों का फारसी में अनुवाद किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहला है भगवत गीता, दूसरा है योग वशिष्ठ, तीसरा है बावन उपनिषद और चौथा है ये सभी। निश्चित तौर पे आप सभी को ये पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है भगवत गीता, योग वशिष्ठ और बावन उपनिषद, यानी कि सारे बातें बिल्कुल करेक्ट है, इसमें आप लोगों को कोई समस्या नहीं होना चाहिए।
अगर स्पीड तेज़ है बच्चा लोग तो बिल्कुल थोड़ा मैनेज कीजिएगा। आप ही लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं और कम समय में ज़्यादा चीज़ें उपलब्ध करा रहे हैं ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि हमारा एक मिनट भी वेस्ट हुआ। आपका हर मिनट एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपको दे के जाए, एक दो पॉइंट नहीं, कई सारी चीज़ें आपको बता के जाएँ, ये प्रयास रहता है। तो अगर स्पीड तेज़ है तो उसे परेशान ना होइएगा। औरंगज़ेब का जन्म सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? औरंगज़ेब का जन्म सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में कहाँ पे हुआ था बच्चा लोग ये बताना है। फटाफट कमेंट करेंगे आपका कौन सा है जो कि सही हो जाएगा। तो आपको बताना है कि कहाँ पे हुआ है। तो पहला ऑप्शन है दोहद, तीसरा अच्छा यहाँ पे सोलह सौ अट्ठानवे कहाँ हो जाएगा? यहाँ पे सोलह सौ अट्ठारह है बच्चा लोग, ये याद रखिएगा। सोलह सौ अट्ठानवे नहीं है बल्कि क्या है, सोलह सौ अट्ठारह है। अट्ठानवे कैसे होगा? सोलह सौ सत्तावन से तो ये युद्ध शुरू कर रहे हैं उत्तराधिकारी का, निश्चित तौर पे सोलह सौ अट्ठारह है, याद रखिएगा। औरंगजेब का जन्म सोलह सौ अट्ठारह ईस्वी में कहाँ पे हुआ था? पहला है दोहद, दूसरा है आगरा, तीसरा है दिल्ली और चौथा है बयाना। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग कौन सा स्थान है जो कि हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही है, दोहद। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। औरंगजेब का राज्यारोहण निम्न में से किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष औरंगजेब ने अपना राज्याभिषेक किया है? मैंने आप लोग को बताया था दो राज्याभिषेक इन्होंने किया था। एक तो इन्होंने एट रैंडम ही कर लिया था, दूसरा इन्होंने विधिवत रूप से किया था। तो इसमें आपको वही बताना है जो इन्होंने पूरी तरह से यानी कि व्यवस्थित तरीके से किया है। पहला है सोलह सौ उनसठ उनहत्तर, दूसरा है सोलह सौ उनसठ, तीसरा है सोलह सौ अट्ठावन और चौथा है सोलह सौ साठ। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा ईयर है जब औरंगजेब ने अपना राज्यारोहण किया है। फटाफट कमेंट करेंगे और ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप सभी को पता है कि आपका सोलह सौ अट्ठावन वाला है जो दिल्ली में इन्होंने किया था, ये पूरी तरह से बेहतरीन तरीके से किया था, भव्य रूप में किया है। पहला तो सोलह सौ अट्ठावन में आगरा में किया था, लेकिन ये भव्य नहीं था, इसको बस एट रैंडम ही इन्होंने कर लिया था। तो आपका दूसरा नहीं बल्कि ये दिल्ली वाला जो है ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, औरंगजेब मुस्लिम धर्म के किस संप्रदाय से संबंधित थे? औरंगजेब मुस्लिम धर्म के किस संप्रदाय से संबंधित थे आपको ये बताना है। शिया, सुन्नी, कादरी या चिश्ती। निश्चित तौर पे आप सभी को ये पता होना चाहिए। औरंगजेब ही नहीं, पूरा का पूरा मुगल राजवंश ही जो संबंधित है वो क्या है, सुन्नी। निश्चित तौर पे पता होना चाहिए मुगल राजवंश क्या है, सुन्नी है। चलिए बच्चा लोग देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। शाहजहाँ के पुत्रों के बीच सोलह सौ सत्तावन से अट्ठावन ईस्वी में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ, उनमें से कौन-कौन शामिल हैं? इनमें से कौन-कौन है जो कि उत्तराधिकारी हैं आपके शाहजहाँ के? पहले में है कामबख्श, मुराद, दारा और औरंगजेब। दूसरा है औरंगजेब, दारा, सुजा और कामबख्श।
तीसरा है दारा, औरंगज़ेब, मुराद और सुजा। और चौथा है दारा, कामरान, औरंगज़ेब और मुराद। बताएँगे बच्चा लोग किसके किसके बीच जो है उत्तराधिकार का युद्ध हुआ था शाहजहाँ का। निश्चित तौर पे आप सभी को पता होना चाहिए कि शाहजहाँ के टाइम पीरियड में जो युद्ध हुआ है वो किसके किसके बीच हुआ है, इतनी बार डिस्कशन हो चुका है। ऑप्शन नंबर थ्री सही है, दारा, औरंगज़ेब, मुराद और शाह शुजा, इन्हीं चारों के बीच ये युद्ध हुआ था, जिसमें से आपने देखा दारा का साथ ना जो है जहाँ आरा ने दिया, औरंगज़ेब का रोशन आरा ने, मुराद का, मुराद पहले ही मर गए थे, इनको मार दिया गया था औरंगज़ेब के द्वारा शुरू में, और शाह शुजा को मदद किया था गौहन आरा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, शहादरा में जहांगीर का मकबरा किसके शासनकाल में बनवाया गया? किसके शासनकाल में शहादरा में जहांगीर का मकबरा बनवाया गया था, आपको ये बताना है। फटाफट कमेंट करेंगे। जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और दारा शिकोह किसके टाइम पीरियड में बना है ये मकबरा, आपको ये बताना है। निश्चित तौर पे आप सभी को पता है इनके बाद किसका शासन है, शाहजहां का शासन है और इन्हीं के टाइम पीरियड में बना है मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से वह शासक जो अपने व्यक्तिगत जीवन यापन के लिए टोपी सिलकर अपने दरबारियों को बेचता था, कौन है वो? पहला है जहांगीर, दूसरा है औरंगजेब, तीसरा है बहादुर शाह प्रथम और चौथा इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन रिपीटेड है बच्चा लोग, हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि एक शासक हैं जो टोपी सिल करके बेचते थे, कुरान का नकल करके अपने हाथों से लिखते थे, फिर उसको बेचते थे और उसी से अपना खर्चा चलाते थे। आप सभी को याद होगा जिनकी पुत्री से विवाह हुआ था बलबन का, नासिरुद्दीन महमूद करके उनका नाम था। ऑप्शन नंबर फोर सही है, इनमें से कोई नहीं। चलिए बच्चा लोग आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन। कश्मीर की लोहार वंश की रानी दिद्दा का विवाह किस वंश में हुआ था? बहुत ही शानदार प्रश्न, कई बार एग्जाम में आया है। रानी दिद्दा कहाँ की शासिका है? तो सबसे पहली बात तो ये कश्मीर की शासिका है। रानी दिद्दा किस वंश की हैं, <clears throat> यानी कि जन्म किस वंश में हुआ है? लोहार वंश की पुत्री हैं ये। विवाह किस वंश में हुआ है ये बताना है आपको। उत्पल, कारकोट, लोहार या इनमें से कोई नहीं। बताएँगे बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। लोहार वंश की पुत्री हैं, कश्मीर की शासिका हैं, नाम है दिद्दा और शादी हुआ है उत्पल वंश में। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन। अकबर के शासनकाल में मालवा का पूर्ण विजय किसके नेतृत्व में हुआ था? बहुत ही शानदार प्रश्न। पहला है अब्दुल्ला खां उज़्बेक, दूसरा है अधम खां, तीसरा है अकबर और चौथा है मानसिंह। फटाफट बताएँगे बच्चा लोग किसके नेतृत्व में पूर्ण विजय हुआ मालवा का। और इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, क्योंकि पहली बार जो आक्रमण किया था वो अधम खां ने किया था। बाज बहादुर को पराजित करने के बाद रानी रूपमती को के साथ ही ज़बरदस्ती कर रहे थे और उन्होंने जहर खा के आत्महत्या कर लिया था।
और ये खबर पता करने के बाद अकबर ने अधम खां को वापस बुला लिया। मालवा में विद्रोह हो गया और फिर से वहाँ पे अव्यवस्था फैल गई और फिर पूरी तरह से मालवा को विजित कर मुगल साम्राज्य में मिलाने का काम किया अब्दुल्ला खां उजबेग ने, याद रखिएगा। और बाज बहादुर अकबर के दरबार में कई वर्षों तक रहे और उनको अकबर ने पूरा सम्मान दिया था। तो आपका पहला बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुगल काल में पहले से नियुक्त लोगों को क्या उपमा दी जाती थी? यानी कि जो मुगल काल में पहले से नियुक्त लोग हैं, जो मुगल सेवा दे रहे थे, उनको क्या कहा जाता था? पहला है अमीर, दूसरा है खान, तीसरा है शेख ज़ादा और चौथा है मलिक। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, पहले से सेवारत मुगल साम्राज्य में लोगों को क्या कहा जाता था? आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, शेख ज़ादा कहा जाता था, जो पहले से अपनी सेवाएँ मुगल साम्राज्य को दे रहे होते थे। ये चीज़ें भी आप लोगों को याद रखनी है। चलिए बच्चा लोग, अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। महतरफा जागीर किस राजवंश से संबंधित माना जाता है? बताएंगे बच्चा लोग, मराठा, मुगल, सिख या हिंदू। महतरफा जागीर किस वंश से जुड़ा है? फटाफट बताएंगे, बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आप सभी को ये सारे तथ्य याद होने चाहिए। बहुत मेहनत से ये सारे तथ्य कलेक्ट करते हैं बच्चा लोग। आप लोगों का काम बस इतना है कि इसको किसी भी तरह से बार-बार रिवीजन करके याद कर लीजिए। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आप लोगों को क्या होगा, बहुत पाप लगेगा। <laughs> आप सभी को पता है कि क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट सही है, मराठा महतरफा जागीर, माँ से महतरफा और माँ से मराठा, याद कर लीजिएगा। मैं आप लोगों को बस थोड़ा सा ब्लैकमेल कर रही हूँ क्योंकि प्यार से समझा समझा के थक जाते हैं आप लोग, समझते नहीं बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाबर ने पानीपत के युद्ध के जीत का श्रेय किसको दिया है? चलिए बच्चा लोग बताएंगे, बाबर ने पानीपत के युद्ध का जो जीत मिला उसका श्रेय उन्होंने किसको दिया था? तोपची को, तीरंदाज को, घुड़सवार को या पैदल को? बताएंगे बच्चा लोग। ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मुझे उम्मीद है कि आप लोग कंफ्यूज होंगे। इतना तो आप लोगों के बारे में पता ही है कि आप लोग कहाँ पे जा कर के, जो है गलतियाँ कर सकते हैं। निश्चित तौर पे, मैम हैं आपकी तो इतना तो पता ही होगा। आप सभी को इसमें कन्फ्यूज़न होगा और आप सभी को पता हो ऑप्शन नंबर टू सही है। आयोग ने जिसको सही किया है वो है तीरंदाज, लेकिन मैक्सिमम बच्चों को जो लगेगा वो है तोपची, यानी कि जो है बारूद या कहिए कि तोपखाना, लेकिन आपका आयोग जिसको सही मान रहा है वो है तीरंदाज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, अकबर ने अपने दरबार में रहने वाले किस व्यक्ति को कवि प्रिय की उपाधि प्रदान की थी? बताएंगे बच्चा लोग, अकबर ने अपने दरबार के किस व्यक्ति को कवि प्रिय की उपाधि प्रदान की थी? पहला है बीरबल, दूसरा है अबुल फजल, तीसरा है फैजी और चौथा है तानसेन। फटाफट बताएंगे बच्चा लोग, कवि प्रिय की उपाधि किसे दिया गया है? और इसमें भी आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं। कवि प्रिय की उपाधि अकबर ने दिया था बीरबल को। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही है। बीरबल को ही अकबर ने कौन सी उपाधि दी है? कवि प्रिय की उपाधि दी है। ये सारी चीज़ें याद कर लीजिएगा जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बार बार पूछी भी जाती हैं कि कवि प्रिय की उपाधि अकबर ने किसको दिया था। चलिए आगे बढ़ेंगे। याहिया बिन अहमद सरहिंदी सैयद वंश के किस शासक के संरक्षण में था? बहुत ही शानदार प्रश्न। पहला है जहांगीर, दूसरा है मुबारक शाह, तीसरा है बहादुर शाह और चौथा है आराम शाह। निश्चित तौर पे कॉमन सेंस का क्वेश्चन आप सभी के लिए, सैयद वंश के किस शासक ने संरक्षण दिया था याहिया बिन अहमद सरहिंदी को? निश्चित तौर पे आराम शाह तो गुलाम वंश के हैं, जहांगीर मुगल वंश के हैं, बहादुर शाह भी नहीं होंगे, मुबारक शाह जो है ये सैयद वंश के शासक हैं और इन्होंने ही क्या दिया है? संरक्षण दिया है याहिया बिन अहमद सरहिंदी को। चलिए एक क्वेश्चन और भी आ गया और ये भी बेहद इंपॉर्टेंट है। अकबर ने अपने दरबार में रहने वाले किस व्यक्ति को कविराज, जिनको मलिक उस सोहरा कहा जाता था, की उपाधि दी थी? यानी कि कविराज की उपाधि पूछे या मलिक उस सोहरा की उपाधि पूछे, किसको दिया था अकबर ने? पहला है फैजी, दूसरा है तानसेन, तीसरा अबुल फजल और चौथा है इनमें से कोई नहीं। फटाफट कमेंट करेंगे बच्चा लोग, किसको अकबर ने दिया है कविराज की उपाधि। और इसमें भी हो सकता है आप लोग कंफ्यूज हों अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। इतना आसान नहीं है बच्चा लोग, थोड़ी चीज़ें तो आप लोगों को जो है नई लगेंगी ही, क्योंकि इतना मेहनत जो आप लोगों के लिए किया जा रहा है। और एक आप लोग हैं कि थोड़ा भी मेहनत नहीं करते। तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है, फैजी को कवि राज की उपाधि जो है इन्होंने दिया है और कवि प्रिय की उपाधि बीरबल को दिया है। याद रखिएगा बच्चा लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य अपने प्रादेशिक चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया था? यानी कि मुगल साम्राज्य के प्रदेश का चरमोत्कर्ष सबसे ज़्यादा हुआ था। बताएंगे बच्चा लोग कौन हो सकता है जिनके टाइम पीरियड में मुगलों के साम्राज्य का सबसे ज़्यादा विस्तार हुआ था? निश्चित तौर पे बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी आसान भी है और कॉमन सेंस का है। पहले से इतना ज़्यादा आप लोगों को रटा दिया है हर चीज़, तो आप लोगों को बिल्कुल भी गलत नहीं करना है। बताएंगे, फटाफट बताएंगे। और आप लोगों के लिए तो ये अपने आप में कॉमन सेंस का है, चूँकि इतना सब कुछ रटाया है तो निश्चित तौर पे गलती तो होना ही नहीं चाहिए। और आप सभी को पता है कि वो कौन है जिनके टाइम पीरियड में सबसे ज़्यादा सूबे हैं, वो है औरंगज़ेब। कितने सूबे थे औरंगज़ेब के टाइम पीरियड में बच्चा लोग बताएंगे कितने सूबे थे। सूबे मीन्स होते हैं प्रांत, कितने प्रांत थे औरंगज़ेब के टाइम पीरियड में, कितने प्रांत थे जहाँ जो है जहांगीर का अगर याद है तो बताइए, अकबर का तो याद ही होगा, शाहजहाँ का भी बता चुकी हूँ। इन तीनों लोगों के टाइम पीरियड में कितने प्रांत थे, सूबे थे, कमेंट कीजिए फटाफट, देखते हैं याद भी है कुछ या भूल गए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यानी कि घबराइए नहीं, बस सत्तावन प्रश्न हैं आपके लिए। चलिए, निम्न यात्रियों में ये निम्नलिखित यात्रियों एवं उनके आने के समय के शासकों के साथ सही सुमेलित कीजिए। आपको बताना है, पहला है टॉमस रो क्या जहांगीर के टाइम पीरियड में आए हैं, दूसरा है राल्फ फिच क्या अकबर के टाइम में आए हैं, तीसरा है बर्नियर क्या ये शाहजहां के समय में आए हैं, और चौथा है कि सभी सही हैं। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो कि सही सुमेलित है, और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। बहुत ही बढ़िया है, निश्चित तौर पे आप सभी को पता है कि ये सारी बातें बिल्कुल सही हैं। बर्नियर, ट्रेवेनियर शाहजहां के टाइम पीरियड के हैं। ट्रेवेनियर क्या थे? वो थे जौहरी। बर्नियर क्या थे? चिकित्सक। I hope याद होगा। मनुची भी चिकित्सक थे इटली के। ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं, बहुत कुछ पढ़ा चुकी हूँ, बस आप लोग रिवीजन कर लें और चीज़ों को याद कर लें तो बड़ी बात है। देखिए बच्चा लोग, इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं करने के कारण औरंगजेब ने सिखों के किस धर्म गुरु की हत्या करवा दी थी? बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहला है गुरु हर राय, दूसरा है गुरु तेग बहादुर, तीसरा है गुरु हर गोविंद और चौथा है गुरु गोविंद सिंह। बताएंगे कौन से सिख गुरु थे जिन्होंने इस्लाम धर्म नहीं कबूल किया, इसलिए औरंगजेब ने उनकी हत्या करवा दी थी। बताएंगे बच्चा लोग कौन हो जाएंगे। निश्चित तौर पे आप सभी को इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए कि जो आपका ऑप्शन नंबर टू है ये बिल्कुल सही है, गुरु तेग बहादुर, क्योंकि गुरु हरगोबिंद तो शाहजहाँ के टाइम पीरियड के हैं और गुरु गोविंद सिंह सबसे लास्ट में हैं, तो आपका कौन हो जाएगा? गुरु तेग बहादुर को ही औरंगजेब ने क्या किया है, मृत्यु दंड दे दिया था, जो कि उन्होंने इस्लाम धर्म कबूल नहीं किया था। ये सारी चीज़ें याद रखेंगे बच्चा लोग, और मेरी मेहनत और मेरा प्रयास आप लोगों को कैसा लग रहा है ज़रूर बताएं, और स्पीड कैसा है ये भी बताएं, क्वेश्चन की संख्या कैसी है ये भी बताएं। एक दो लोगों के कहने से मैं नहीं मानूंगी, मैक्सिमम बच्चे जो भी कहेंगे वही माना जाएगा। आप लोग अपनी बातों को बिल्कुल स्वतंत्र रूप से रख सकते हैं, लेकिन सोच विचार के उत्तर दीजिएगा। आप लोग समझदार हैं, जो भी बातें हों अपनी बातों को बिल्कुल आप रख सकते हैं, और मैक्सिमम बच्चे बहुमत में जो भी राय आएगा वही माना जाएगा। स्पीड के लिए मैंने पूछा है स्पीड कैसा है, और दूसरा क्वेश्चन की संख्या कैसी है, और तीसरा क्लासेस कैसी है, और चौथा मेरी मेहनत कैसी है।
और ये सारी चीज़ें और तारीफ़ ज़रूर कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। <laughs> आज के लिए इतना ही बच्चा लोग, हम लोग फिर मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ अगले क्लास में और बहुत कुछ नया सीखेंगे और पुरानी चीज़ों का रिवीजन करेंगे। Thank you आप सभी को, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा आशीर्वाद। Thank you, thank you so much.